सुप्रभात, कक्षा एक, यह आपकी व्याकरण माधुरी की पुस्तक है। आज हम इस पुस्तक में दिए गए अध्याय नंबर दो, जिसका नाम है वर्णमाला, जिन्हें इंग्लिश में अल्फ़ाबेट कहते हैं। बच्चों, आज हम इस अध्याय नंबर दो को पढ़ेंगे। बच्चों, मुख से कुछ बोलो। माँ, ओहो, माँ ध्वनि है मैं प्लस आ प्लस चंद्रबिंदी। ओहो ध्वनि है ओ प्लस है प्लस ए। अब आप ध्यान दीजिए, जब हम बोलते हैं तो हमारे मुंह से ध्वनि, ध्वनि होती है आवाज़, हमारे मुंह से आवाज़ निकलती है। वर्ण, वर्ण होते हैं लेटर। बोलते समय मुंह से निकलने वाली छोटी से छोटी ध्वनि को वर्ण कहते हैं, जैसे ए, ई, उ, क, ख, ग आदि। वर्णों के भेद, वर्णों के दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। पहले हम स्वर के बारे में पढ़ेंगे, पृष्ठ संख्या बारह पर। जिस वर्ण को बोलने में किसी दूसरे वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती उसे स्वर कहते हैं। स्वर स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं। ये वो स्वर होते हैं जिन्हें हमें बोलने में किसी और किसी और वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ेगी। हिंदी में स्वर की संख्या ग्यारह होती है। ए, आ, ई, ई, उ, ऊ, र, ए, आई, ओ, आ, ये आपके स्वर होते हैं। यहाँ पर आपके अंग से अंगूर जिसमें आप लिखते हो वो आपका अनुस्वार, और जिसे आप अंगा खाली कहते हो यह आपका अयोगवाह कहलाता है। व्यंजन, व्यंजन को इंग्लिश में कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। जिस वर्ण को बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उसे व्यंजन कहते हैं। व्यंजन कैसे बोले जाते हैं? के, तो ये आपके के में एक ही साउंड आ रही है, तो इसको व्यंजन, इसको व्यंजन को बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़ रही है। जैसे कि खे, तो खे में आपके खे और एक ही मात, एक ही साउंड आ रही है, ध्वनि आ रही है। इस तरह के वर्ण से के, खे, गे, घे, ड़े, चे वर्ग से चे, छे, जे, झे, ड़े एंड टे वर्ग से टे, ठे, डे, ढे, णे, ड़े, डे एंड ते वर्ग से ते, थे, दे, धे, ने, पे वर्ग से पे, फे, बे, भे, मे, ये, रे, ले, वे अंतः संस व्यंजन और श, श, स, ह ऊष्म व्यंजन और श, शत्र, तत्र, शुल, गे, ज्ञानी और शाशर्मिक ये हैं आपके संयुक्त व्यंजन। वर्णमाला जो आपकी अल्फ़ाबेट होती है वर्णमाला कहते हैं उसे हिंदी में। वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं और हिंदी वर्णमाला में फिफ्टी यानी कि पचास वर्ण होते हैं। अब आप इस अध्याय को पुनः पढ़ लीजिए। धन्यवाद।